दोस्तों, अगर आप गवर्नमेंट से किसी भी तरह का बेनिफिट लेना चाहते हैं तो पहले आपको अपने बैंक अकाउंट से आधार NPCI को लिंक कराना होगा। अगर आप NPCI को अपने बैंक अकाउंट से लिंक नहीं कराते हैं तो गवर्नमेंट से मिलने वाली किसी भी तरह की सहायता का बेनिफिट आपको कभी नहीं मिलेगा। अब इसे कैसे लिंक करना है और अगर ये पहले से ही लिंक है तो इसे कैसे पता लगाना है, सब कुछ आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले आप लोगों को गूगल पे सर्च करना है DBT भारत, ठीक है। सर्च करने के बाद देखिए पहले नंबर पे जो ऑप्शन आ रहा है DBT भारत का, आपको यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है ना, D B T Bharat dot government dot in. इसके बाद आप डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के ऑफिशियल पेज पे आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको कहीं भी नीचे की तरफ नहीं जाना। सबसे ऊपर देखिए राइट कॉर्नर में थ्री लाइन बनी हुई है, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने होम के सारे ऑप्शन खुल जाएंगे, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आएगा डॉक्यूमेंट्स का, ठीक है, आपको डॉक्यूमेंट्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद डॉक्यूमेंट में आने के बाद आपको देखिए पहले नंबर पे एक ऑप्शन आ रहा है आधार UIDAI, ठीक है, आपको इस पर क्लिक करना है। अब सबसे ऊपर पहले नंबर पर एक ऑप्शन आ रहा है सिटीजन कॉर्नर, ठीक है, तो यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन खुल के आ जाएंगे। तो इसमें सेकंड लास्ट पे देखिए citizen bank account Aadhaar linking status, ठीक है, यानी कि हमें पहले चेक करना है कि हमारा पहले से ही लिंक तो नहीं है, ठीक है, तो इस पर क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पे परमिशन मांग रहा है एक और विंडो ओपन करने के लिए, यानी कि एक और पेज ओपन करने के लिए, तो हम इसे ओके कर देते हैं। अब यहाँ पे UIDAI की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन होके आ गई, ठीक है, तो यहाँ पे आपको स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे आना है। अब यहाँ पे डालना है आपको अपना आधार कार्ड का नंबर, ठीक है ना, और नीचे डालना है आपको कैप्चा कोड। अब एक ध्यान देने वाली बात यह है कि कैप्चा कोड कभी-कभी शो नहीं कर रहा, जैसे कि अभी देखो मेरी स्क्रीन पे भी शो नहीं कर रहा, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप कोई भी पाँच वर्ड डाल सकते हैं, या तो अपना नाम डाल दीजिए या कुछ भी डाल दीजिए। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर डाल के दिखा देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे अपना आधार कार्ड का नंबर एंटर कर दिया और एग्जाम्पल के तौर पे जो सिक्योरिटी कोड था वो मैंने एंटर लिख दिया, यानी कि पाँच वर्ड होने चाहिए, आप कुछ भी लिख सकते हैं। ENTER लिख दिया मैंने। इसके बाद सेंड OTP पे मैं क्लिक कर देता हूँ। OTP send to your registered mobile number, ठीक है ना, चेक योर मोबाइल। अब आपको OTP check करना है और इसके बाद थोड़ा सा नीचे आना है, OTP आपको यहाँ पे एंटर करना है। एंटर करने के बाद आपको सिंपली सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आगे congratulation your Aadhaar bank mapping, यानी कि हमारा पहले से ही मैप था। और यहाँ पे देखिए नीचे सारी डिटेल आपकी शो करेंगे, जैसे आधार कार्ड का नंबर शो करेगा और बैंक सीडिंग स्टेटस ये एक्टिव दिखा रहा है, ठीक है। अगर आपका बैंक NPCI यानी कि आधार से लिंक नहीं होगा तो यहाँ पे कॉन्ग्रेचुलेशन भी लिखा हुआ नहीं आएगा और यहाँ पे जो एक्टिव लिखा रहा है ये इनएक्टिव लिखा हुआ आएगा, ठीक है। प्लस ये जो आपका आपस में लिंक हुआ है ये आपका बैंक सीडिंग डेट भी यहाँ पे दिखा रहा है, यानी कि उनतीस ग्यारह दो हज़ार सत्रह में हमारा लिंक हो चुका था। प्लस आपके बैंक का नाम भी यहाँ पे दिखाएगा HDFC bank limited, ठीक है ना। अब बात करते हैं भाई, मान लीजिए जिनका स्टेटस यहाँ पे इनएक्टिव दिखा रहा है, ठीक है, यानी कि कॉन्ग्रेचुलेशन वगैरह यहाँ पे लिखा हुआ नहीं आ रहा, अब उन्हें कैसे लिंक करवाना है, ठीक है। तो आपको वापस जाना है इस वाले पेज पे, ठीक है। सबसे नीचे जो ऑप्शन आ रहा है background on Aadhaar seeding on NPCI mapper, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे एक PDF डाउनलोड हुआ है, हम इसे ओपन कर लेते हैं PDF पे क्लिक करके।
अब आपके सामने एक ऑफलाइन फॉर्म ओपन हुआ है, ठीक है। आपको इसे क्या करना है, इसे प्रिंट करके निकलवा लेना है और आप इसे केयरफुली रीड कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है आधार सीडिंग प्रोसेस, ठीक है, सब कुछ यहाँ पे समझ लीजिए। वैसे मैं आपको केयरफुली सब कुछ समझा देता हूँ। और नीचे आ जाइए। अब आपके सामने एक फॉर्म आ रहा है, application for linking seeding Aadhaar number and receiving DBT benefit into bank account NPCI mapping, ठीक है। अब आपको ये फॉर्म ध्यान से फिल करना है, जो जो यहाँ पे क्वेरी पूछी जा रही है आपको यहाँ पे वो एंटर करनी है और इस फॉर्म को अपने बैंक में जाके जमा कर देना है। मैं आपको मैं आपको समझा देता हूँ कैसे करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पे लिखना है अपनी ब्रांच का नाम, इसके बाद अपने बैंक का नाम लिखना है और यहाँ पे डेट लिख देनी है जिस डेट में आप इस फॉर्म को जमा कर रहे हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे लिखना है अपना अकाउंट नंबर और इसके बाद आपको लिखना है नेम। आपका नेम यहाँ पे वही होना चाहिए प्रॉपर जो आपके बैंक अकाउंट में पहले से ही, यानी कि आधार कार्ड और बैंक अकाउंट में पहले से ही है।
आधार कार्ड में
इसके बाद आपको यहाँ पे वापस से अपना बैंक अकाउंट नंबर लिखना है। इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे अपने सिग्नेचर करना है, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है option for receiving DBT benefit tick one, इनमें से किसी एक पे भी आप क्लिक कर सकते हैं। और अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता इस समय जब आप बैंक में खड़े हुए हैं तो आप बैंक वालों से भी पूछ सकते हैं। फिलहाल आप पहले वाले पे टिक करके यहाँ पे अपना अकाउंट नंबर एंटर कर सकते हैं। इसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पे आपको अपना नेम लिखना है, मोबाइल नंबर लिखना है, ईमेल आईडी लिखनी है और आपको एक आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी भी साथ में लेके जानी है जो आपको इसमें अटैच करनी पड़ेगी, ठीक है ना। इसके बाद साइड में देखिए राइट कॉर्नर में सबसे नीचे ये बैंक वाले की स्टैंप वगैरह लगेगी, यहाँ पे वो अपना इसे देख के चेक करेंगे, ठीक है ना। तो आपको इस फॉर्म को पूरा फिल करके अपने बैंक में जाना है और वहाँ पे इसे आपको सबमिट करना है, ठीक है। इसके बाद मैक्सिमम एक हफ्ते के अंदर ये आपका लिंक हो जाएगा और आप वापस से जाएंगे इस वेबसाइट पे और चेक करेंगे तो आपको यहाँ पे कॉन्ग्रेचुलेशन वगैरह लिखा हुआ आ जाएगा, यानी कि आपका जो बैंक अकाउंट है वो आपका NPCI से लिंक दिखा देगा, ठीक है दोस्तों। तो बिल्कुल इसी तरीके से आपको NPCI से अपने बैंक अकाउंट को लिंक करना है, तो इन फ्यूचर आपको गवर्नमेंट से मिलने वाला कोई भी बेनिफिट नहीं मिलेगा।
नहीं।
और एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको इसी वीडियो में बता देता हूँ, जैसा कि आजकल ट्रेंड में चल रहा है आधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक कराना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो बिल्कुल सही बात है। और अब इसको तीन महीने का टाइम और मिल गया है इसे आपस में लिंक कराने के लिए। अगर आपने पहले से करा रखा है, आपको पता है कैसे करना है, तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपको नहीं पता तो पहले आप इसे चेक कर लीजिए कि आपका पहले से लिंक तो नहीं है, पता लगा आप कहीं पे लिंक कराने गए और उन्होंने आपसे एक हज़ार रुपये जो फीस लगती है वो पहले ले लिया एडवांस, ठीक है, जबकि आपका पहले से लिंक था, ठीक है। अगर आपका नहीं लिंक है तो आप घर बैठे खुद भी कर सकते हैं। मैंने इसके लिए ऑलरेडी वीडियो बना रखी है जिसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आप अपने एक हज़ार रुपये भी आराम से बचा सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में। तो guys thanks for watching this video and subscribe this channel.